हेलो एवरीवन, मैं uttam chauhan आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Uttam academy पर स्वागत करता हूं। आज की करंट अफेयर के साथ, आज की करंट अफेयर यानी कि 27 April, जितने भी इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं, चाहे वो haryana current affairs से हैं, चाहे वो national current affairs से हैं, उन सभी को जो है अपन डिस्कस करेंगे। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मतलब, अ, कहानी के रूप में ये मान सकते हो। जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते थे आज की यानी कि 27 तारीख के, वो सारे के सारे करंट अफेयर के जो क्वेश्चन है मैं आपको एमसीक्यू फॉर्म में लेके आया हूँ, जो haryana के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। national current affairs के भी क्वेश्चन है, उसके साथ haryana current affairs के भी क्वेश्चन है। नेशनल के आपको हर जगह मिल जाते हैं, लेकिन haryana current affairs के क्वेश्चन आपको नहीं मिलते हैं। पहले मैं national current affairs के क्वेश्चन करवाऊंगा, उसके बाद जो है आपको haryana current affairs के क्वेश्चन करवाएंगे। पहला क्वेश्चन है, आंसर देना, भारत ने किसके साथ शिखर वार्ता के दौरान कारोबार व तकनीक क्षेत्र में रिश्तों को ज्यादा प्रगाढ़ बनाने के लिए एक परिषद बनाने का फैसला किया है? सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं कि भारत, अ, की यात्रा के ऊपर आए हुए हैं ईयू के जो अध्यक्ष हैं आर्सुला लियन, आर्सुला, आर्सुला लियन महिला है भैया। आर्सुला लियन जो है, जो किसकी भी, जो यूरोपियन संघ की, ईयू की, यूरोपियन संघ की जो है क्या है अभी अध्यक्ष है, ईयू की अध्यक्ष है, वो जो है भारत की यात्रा पर आई हुई है, अभी भारत की यात्रा पर आई हुई है और उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ क्या किए हैं अभी, वार्तालाप की है। वार्तालाप के साथ कुछ समझौते किए हैं ताकि भारत और ईयू के साथ जो कारोबार है उसके रिश्ते जो हैं वो प्रगाढ़ हों। सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं ईयू की है क्या है, ये यूरोपियन यूनियन है जिसकी स्थापना एक नवंबर, एक नवंबर 1993 में की गई थी, जिसमें फिलहाल 27 सदस्य देश हैं, कितने भी 27 सदस्य देश हैं, और जिसका मुख्यालय जो है ब्रुसेल्स, ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। बेल्जियम ब्रुसेल्स जो है यूरोप के मिड में है, ठीक है भाई। तो यहां पर जो है आपकी किसका भी ईयू का मुख्यालय है और इसके साथ वार्तालाप हुई है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। आर्सुला लेयन जो है वो अध्यक्ष हैं भी किसकी, ईयू की, ठीक है भाई। तो इनके साथ ये आई हैं भारत में और इनके साथ जो है क्या हुई हैं भी, वार्तालाप हुई हैं। इससे पहले मैं आपको बता देता हूं, मुक्त व्यापार के लिए भारत की कुछ और इस मंथ के अंदर लगभग मार्च और अप्रैल मंथ के अंदर 3-4 देशों के साथ और हुई हैं। सबसे पहले ऑस्ट्रेलिया के साथ हुई, ये इंपॉर्टेंट है भी याद रखना। ऑस्ट्रेलिया के साथ भारत की बातचीत हुई है मुक्त व्यापार के लिए, एक अच्छा समझौता हुआ है। उसके बाद यूएई के साथ हुई भी, यूएई के साथ हुई भी, उसके बाद इंग्लैंड के साथ हुई, इंग्लैंड के साथ हुई, और अब जो है ईयू यानी कि यूरोपियन यूनियन के साथ हुई है। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना किस किस के साथ जो है भारत की जो है वार्तालाप हुई है मुक्त व्यापार के लिए, यानी कि व्यापार को बढ़ाने के लिए। तो इसका राइट आंसर जो होगा वो यूरोपियन आयोग होगा भी, ये होगा इसका राइट आंसर। नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं भी, दुनिया का पहला वर्टिपोर्ट कहां बनाया जा रहा है। देखिए पहले तो ये वर्टिपोर्ट क्या होता है ये मैं आपको बताता हूं। देखिए जिस प्रकार गाड़ी वगैरह को चलाने के लिए सड़क होती है, ट्रेन को चलाने के लिए पटड़ी होती है, हवाई जहाज के लिए जो होता है एयरपोर्ट होता है, सेम वैसे ही एयर कार व्हीकल जो है, एयर कार व्हीकल जो होते हैं, एयर कार आपको पता होगा, एयर कार्स जो हैं आजकल चलने लगी हैं, एयर कार व्हीकल जो हैं उनके लिए एक प्लेटफॉर्म है जिसको अपन वर्टिपोर्ट कहते हैं। तो दुनिया का पहला वर्टिपोर्ट कहां पर बनाया गया है ये क्वेश्चन है। तो दुनिया का पहला वर्टिपोर्ट जो है वो इंग्लैंड के अंदर बनाया गया है, ये राइट आंसर है। नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं भी, विश्व के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क। देखिए ये इंपॉर्टेंट भी एलन मस्क जो टेस्ला मोटर्स के क्या हैं भी, टेस्ला मोटर्स के फाउंडर हैं, इंपॉर्टेंट है, दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति हैं भी एलन मस्क। और ये बहुत दिनों से जो है ट्विटर के पीछे पड़े हुए थे, आप सभी को पता होगा। इससे पहले इसने 9.3% शेयर खरीदे थे भाई, किसके भाई, ट्विटर के शेयर खरीदे थे भाई 9.3। उसके बाद छियालीस, छियालीस अरब डॉलर, छियालीस अरब डॉलर में ट्विटर को खरीदने की पेश-, पेशकश की थी। ये दोनों क्वेश्चन मैं आपको करवा चुका हूं, लेकिन लास्ट में फाइनली एलन मस्क जो है ट्विटर को खरीदने में सफल हुए और ट्विटर को इन्होंने क्या कर लिया, अभी खरीद लिया है। ट्विटर को कितने रुपए में खरीदा है, तो इसका राइट आंसर जो होगा वो 44 अरब डॉलर होगा। ट्विटर क्या है भाई, मैं आपको बता चुका हूं। ट्विटर जो है micro blogging, micro blogging social media site है, सोशल मीडिया साइट है। इसके ऊपर अपन छोटे-छोटे मैसेज बनाकर किसी का भी ध्यान एकत्रित कर सकते हैं। इसके मैक्सिमम 140 करैक्टर का अपन जो है ब्लॉग जो है वो लिख सकते हैं। किसके ऊपर भी, ट्विटर के ऊपर। ट्विटर की जो स्थापना है वो 2006 के अंदर हुई थी। कब हुई थी भी, 2006 के अंदर हुई थी। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नेक्स्ट के ऊपर चलते हैं अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड। देखिए लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड एक स्पोर्ट्स के क्षेत्र में कोई भी जितने भी स्पोर्ट्स हैं, जितने भी खेल हैं, उनके लिए विश्व में एक अवार्ड दिया जाता है सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए। हर खेल में से कोई भी जितने भी खेल हैं उनमें से बेस्ट खिलाड़ी को चुना जाता है। तो वो जो है लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड है ने किसे दुनिया का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरुष के रूप में चुना है। इंपॉर्टेंट अभी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
क्योंकि यहां पर मैं बात कर रहा हूं सभी प्लेयर, चाहे वो क्रिकेट है, चाहे वो फुटबॉल है, चाहे वो कोई भी इवेंट है, चाहे वो एथलीट है, सभी इवेंट्स में से सबसे सर्वश्रेष्ठ जो है वो चुना गया है। तो सबसे पहले मैं इसका आंसर दे देता हूं, मैक्स वर्स्टापेन को जो है सबसे सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी पुरुष के रूप में चुना गया है। क्या है भी ये? ये जो है formula one, formula, formula one driver है भी, आपको पता होगा ड्राइवर हैं, ड्राइवर हैं फार्मूला वन के जो हैं ये ड्राइवर हैं। और इन्होंने जो है हैमिल्टन को हराया था भी, जो लगभग अठहत्तर बार के वर्ल्ड चैंपियन है फार्मूला वन के, उनको हराया था, इसलिए इनको जो है वर्ल्ड का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी माना गया पुरुष के अंदर। अगर मैं बात करूं महिला के अंदर, तो महिलाओं के अंदर जो है एलन थॉम्पसन को जो है वर्ल्ड का सबसे बेस्ट खिलाड़ी जो है महिलाओं के अंदर माना गया है। ये जमैका की हैं और जमैका की एथलीट हैं, क्या भी एथलीट हैं, जमैका की एथलीट हैं, सौ दो सौ मीटर जो है रनिंग करती हैं भी, कौन भी, एलन थॉम्पसन, ठीक है। तो इनको जो है महिला वर्ग में सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी जो है माना गया है। अगर मैं बात करूं भारत की तरफ से तो नीरज चोपड़ा, नीरज चोपड़ा जो हैं वो रनअप में रहे हैं, मतलब ये बेस्ट तो नहीं हुए, लेकिन ये मान सकते हो ये रनअप में रहे हैं, तीसरे से चौथे नंबर पर ये रहे हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट बनता है। अगर मैं बात करूं राडुकानु, इंपॉर्टेंट भी राडुकानु यूएस ओपन जीता था भी, ये राडुकानु जो है यूएस ओपन जीता था। और क्या है भी ये, ये जो है टेनिस के प्लेयर हैं, टेनिस के के प्लेयर हैं, टेनिस के प्लेयर हैं। तो भी तीसरे नंबर पर राडुकानु और फिर जो है नीरज चोपड़ा का नंबर आया था, ठीक है भाई। तो ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना। नेक्स्ट पर चलते हैं भाई, भारत के एक साथ कितने तिरंगे फहराकर, भारत ने भाई एक साथ कितने तिरंगे फहराकर गिनीज बुक में वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है स्थापित कर लिया है। देखिए बिहार के अंदर अमित शाह की मौजूदगी में रैली हुई है, उस रैली के अंदर जो है सभी लोगों ने तिरंगे फहराए हैं, हर लोगों ने मतलब क्या लिए भी तिरंगे लिए हैं। तो कितने तिरंगे फहराकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया, अभी गिनीज बुक में नाम दर्ज कर लिया है, तो इंपॉर्टेंट है। तो अठहत्तर हजार तिरंगे जो हैं इन्होंने फहराए हैं बिहार के अंदर, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं अभी, किन दो राज्यों के बीच नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट हुआ? अभी इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट अभी राज्य कौन से हैं जिनके साथ नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट क्या मैं आपको बता देता हूं। यह एक ऐसा एग्रीमेंट है जिसके थ्रू स्टेट्स की जैसे कोई भी मतलब योजना है, जैसे कि haryana स्टेट की योजना है और उस योजना को कोई दूसरा स्टेट लेना चाहता है, तो वो स्टेट जो है haryana अपनी नॉलेज शेयर करेगा कि आप इस योजना को ऐसे लागू करें, ठीक है। तो ये जो है नॉलेज शेयरिंग जो आपकी एग्रीमेंट है, इसमें दो स्टेट आपस में अपनी योजनाओं के बारे में जो है नॉलेज को शेयर करेंगे। ये नॉलेज शेयरिंग एग्रीमेंट है। ये किसके बीच हुआ है? तो ये पंजाब और दिल्ली के बीच हुआ है। आप सभी को पता होगा कि दिल्ली के जो मतलब मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी के संस्थापक, जिन्होंने हाल ही में पंजाब में भी अपनी क्या बना ली है, अभी पार्टी बना ली है, सीएम जो है भगवंत मान बने हैं। तो इन दोनों ने ना क्या किया, दिल्ली के जैसे दिल्ली की अच्छी अच्छी योजनाएं, मोहल्ला क्लिनिक है, शिक्षा का आ, मतलब स्तर बहुत अच्छा किया है अरविंद केजरीवाल ने। दूसरी तरफ स्वास्थ्य का जो आ, मतलब आ, जो बात करता हूं मैं वो भी बहुत अच्छी की है। तो इन सभी की जो बातें हैं, इन सभी के जो जितनी भी चीज़ें हैं, नॉलेज हैं, वो अब पंजाब के अंदर भी लागू की जाएंगी, इंपॉर्टेंट है भी। नेक्स्ट के ऊपर मैं बात करता हूं, किसे 2022 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी के रूप में माना गया है? तो इंपॉर्टेंट अभी, तो ये जो है ग्वाडलाजर को जो है, ग्वाडलाजर को जो है क्या माना गया अभी 2022 के लिए विश्व पुस्तक राजधानी माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की मैं बात करता हूं, haryana में खेलो इंडिया यूथ गेम्स का आयोजन कब से कब तक किया जाएगा? सबसे पहले तो मैं आपको बता देता हूं, haryana के अंदर चौथे खेलो इंडिया, कौन से भी फोर्थ नंबर के खेलो इंडिया जो गेम्स जो हैं, जो 2021 में होने थे लेकिन कोरोना की वजह से नहीं हुए, और वो अब कब होंगे भाई? 2022 जून 2022 में। कहां पर प्रस्तावित अभी? पंचकुला के अंदर प्रस्तावित हैं, ये बात आप सभी को पता होगा, ठीक है भाई। तो पंचकुला के अंदर प्रस्तावित हैं, तो ये अब कब आयोजित किए जाएंगे, डेट पूछी गई, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है अभी, क्योंकि खेलो इंडिया एक बहुत अच्छा टूर्नामेंट है, खिलाड़ियों को, यूथ खिलाड़ियों को जो प्रोत्साहन करने का अच्छा टूर्नामेंट है, जिसमें सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी को क्या दिया जाता है अभी? 5 लाख रुपए इनाम दिया जाता है। 2018 में शुरुआत की गई थी इसकी। 2020 में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम आयोजित किए गए थे पहले, और दूसरे अब चले हुए हैं भी, ये भी इंपॉर्टेंट बनता है। तो तीन चार से 13 जून तक की डेट जो है इसके अंदर जो है खेलो इंडिया यूथ गेम्स होंगे। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम चल रहे हैं कहां पर भाई? लखनऊ के ना, सॉरी जो बेंगलोर के अंदर जो है ये चले हुए हैं, इंपॉर्टेंट है, तो ये आगे आएगा क्वेश्चन, मैं बस दिखा देता हूं आपको। सीनियर एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप इंपॉर्टेंट अभी बहुत ज्यादा चढ़ी हुई है ये, में देश के पहलवानों ने 17 मेडल जीते, जिनमें से haryana के खाते में कितने आए? देखिए देश के पहलवानों ने कुल जीते 17 मेडल। अब मैं आपको पहले ही बता देता हूं, haryana का नाम तो भाई बहुत आगे है अभी, ठीक है। सत्रह में से, सत्रह में से 13 जो है ना, 13 मेडल किसने जीते हैं भाई? 13 मेडल haryana ने जीते हैं भाई। पूरे देश में 17 और 17 में से 13 मेडल किसने जीते हैं भाई? haryana ने जीते हैं। अगर मैं बात करूं इनमें खिलाड़ियों की, तो रवि दहिया इंपॉर्टेंट अभी, रवि दहिया, रवि दहिया ने गोल्ड मेडल जीते अभी, तीसरी बार गोल्ड मेडल जीते अभी एशियन चैंपियनशिप के अंदर। अगर मैं बात करूं दूसरा एक और खिलाड़ी की जिसका नाम है दीपक पूनिया, दीपक पूनिया।
रजत पदक जीता भी, रजत पदक जीता भी, इंपॉर्टेंट अभी। और विक्की चहल भी जो है उन्होंने भी जो है कांस्य पदक जीता है। बहुत से खिलाड़ी हैं, यहां पर आपको तेरह आंसर कर लेना है। नेक्स्ट है भी पांचवां haryana अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल 18 मई से कहां आयोजित किया जाएगा? तो haryana के अंदर फिल्म फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा है कब से? पहला क्वेश्चन तो यही बन रहा है अभी, 18 मई से आयोजित किया जा रहा है। कहां पर किया जा रहा है? तो कुरुक्षेत्र के अंदर जो है ये ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। इंपॉर्टेंट है haryana के एग्जाम की दृष्टि से। नेक्स्ट क्वेश्चन भी, haryana की गौरी, गौरी श्योराण, देखिए गौरी, गौरी श्योराण सभी को पता होगा, गौरी श्योराण एक शूटिंग खिलाड़ी है, शूटिंग है भी, 10 मीटर एयर राइफल जो है शूटिंग प्रतियोगिता में भाग लेती है, ओलंपिक में भी गई थी, तो इंपॉर्टेंट है। haryana की गौरी श्योराण ने 25 मीटर विमन पिस्टल खेल, 25 मीटर विमन पिस्टल खेलों में, खेलों में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स, देखिए मैंने आपको बताया था कि दूसरे खेलो इंडिया गेम जो है वो चले हुए हैं कहां पर भी, बेंगलोर के अंदर चले हुए हैं भी, बेंगलोर में। और यहां पर इसने गेम्स में कौन सा पदक जीता है? तो भी गोल्ड मेडल जीता है अभी। कौन सा मेडल जीता है अभी? गोल्ड मेडल जीता है अभी। कौन सा जीता है अभी? गोल्ड मेडल जीता है, इंपॉर्टेंट बनता है। नेक्स्ट के ऊपर मैं बात करता हूं, haryana के किस गांव में, haryana के किस गांव में मुख्यमंत्री ने नए शुगर मिल का उद्घाटन किया है? इंपॉर्टेंट है भी, डाहर बीबीपुर। बीबीपुर जो है जींद का गांव है भी, जींद जो है जींद के अंदर पड़ता भी। इसको जो है बेस्ट गांव का जो है अवार्ड प्रधानमंत्री द्वारा दिया गया था। बहुत अच्छा कार्य जो इसके अंदर कर रखा है। त्रिगांव फरीदाबाद में है, इसको शहीदों का या फिर अमर शहीदों का गांव कहते हैं, अमर शहीदों का गांव कहते हैं। कलायत जो है कैथल के अंदर पड़ता है, कहां पर पड़ता है अभी? कैथल के अंदर पड़ता है। और इसका राइट आंसर होगा भाई डाहर पानीपत। पानीपत के अंदर पड़ने वाला डाहर जो है उसके अंदर नई शुगर मिल जो है स्थापित की जाएगी मुख्यमंत्री के द्वारा। और मैं आपको बता देता हूं पानीपत का डाहर जो है यह मुख्यमंत्री द्वारा गोद लिया गया गांव है, तो इसको मत मुख्यमंत्री गांव भी कहते हैं, मुख्यमंत्री विलेज भी कहते हैं। तो इंपॉर्टेंट बनता भी ये भी क्वेश्चन, ठीक है भाई। तो आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन ये थे भी सारे के सारे, चाहे वो नेशनल है चाहे वो haryana है। और ये सारा का सारी पीडीएफ जो है आपको Uttam academy के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। साथ ही हमारे इंस्टाग्राम पेज पर जो है आपको क्विज फॉर्म में आपको ये मिल जाएगी, वहां पर आप ज्वाइन कर लेना इन दोनों चीज़ों के। Uttam academy के नाम से ही दोनों के दोनों चीज़ें मौजूद हैं, ठीक है अभी आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हमारी अगली क्लास के साथ। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद साथियों।